इंदौर के महिला थाने में रेप का केस दर्ज करवाने वाली एक प्रेमिका ने अपने प्रेमी की करतूत उसकी होने वाली दुल्हन को बताकर शादी रुकवा दी। महिला थाना पुलिस ने उसे मंगलवार को मुंबई से गिरफ्तार कर लिया है। उसे बुधवार को कोर्ट में पेश कर जेल भेज दिया गया है। निजी कंपनी में काम करने वाली 28 साल की युवती ने 20 जून 2022 को महिला थाने में अमोल पुत्र स्वर्गीय हरिदत्ता गवली निवासी सी सेक्टर सुखलिया के खिलाफ रेप के मामले में शिकायत की थी। पीड़िता ने बताया था कि अमोल उसके साथ 7 साल तक प्रेम संबंध होने के बाद लिव इन में भी रहा, लेकिन केस दर्ज कराने के 5 दिन पहले उसने मारपीट कर शादी से इनकार कर दिया था। पीड़िता ने इसकी शिकायत महिला पुलिस से भी की थी। पुलिस ने अमोल को उसके घर से गिरफ्तार कर उसे इंदौर लेकर आई थी। यहां कोर्ट से उसे जेल भेजने के आदेश दिए गए थे। पीड़िता ने बताया कि 2015 में उसकी सहेली के साथ घूमने गई थी, जहां उसके बॉयफ्रेंड के साथ अमोल गवली भी आया था। अमोल पीथमपुर की दवा कंपनी में सुपरवाइजर है। इस दौरान दोनों की पहचान हो गई थी। 2016 में अमोल ने दीपावली के समय युवती से प्यार का इजहार किया था। भाई की बेटी के बर्थडे पर उसे घर भी ले गया था। एक दिन मौका पाकर युवती के घर पर उसके साथ जबरदस्ती संबंध बनाए थे। युवती ने अरुण से कहा वह जल्द ही शादी करेगा। इसके बाद अमोल ने युवती का मालवा मिल से मकान खाली करवा दिया और उसे अलग अलग जगह पर किराए से घर लेकर लिव इन में रखा। युवती को इस बीच पता चला कि अमोल किसी अन्य लड़की से बात करने लगा है। 7 जून 2022 को रूम पर आया और संबंध बनाते हुए मां से शादी की बात करने का कहकर चला गया था। इसके बाद करीब 15 जून 2022 को वह युवती की मुंह बोली बहन के घर आया और यहां रात भर रुका। इस बीच फिर से युवती के साथ संबंध बनाए और सुबह शादी नहीं करने की बात कर चला गया। इसके बाद उसने युवती का कॉल उठाना बंद कर दिया। मामले में एफआईआर होने के बाद अमोल लगातार प्रेमिका से समझौते के लिए बात करता रहा। अमोल ने महाराष्ट्र के चंद्रपुर जिला के बलरसा में लड़की पसंद कर ली थी। 9 जुलाई 2022 को यहां उसकी शादी होनी थी, लेकिन उसके पहले अमोल की प्रेमिका ने सोशल मीडिया के माध्यम से अमोल की होने वाली पत्नी को एफआईआर की जानकारी दे दी थी। वहीं महिला थाने में भी दूसरी शादी होने की शिकायत की थी। पुलिस ने भी वहां जानकारी निकाली तो अमोल की शादी का पता चला। बाद में शादी टूट गई और दुल्हन पूर्णा नगर महाराष्ट्र के बालाजी गार्डन तक नहीं पहुंची। इसके बाद अमोल के परिवार से भी लड़की के परिवार के लोगों ने इस तरह की जानकारी छिपाने की बात करते हुए संबंध तोड़ दिए।